27 अगस्त 2020 है। आइए बात कर लेते हैं एजुकेशन से रिलेटेड न्यूज़ के बारे में। तो सबसे पहले खबर निकल के आ रही है जे डबल ई और नीट से रिलेटेड। तो जैसा आपको पता है कि मतलब जे डबल ई और नीट का जो है वो एग्ज़ाम होने वाले हैं सितंबर में ही, पाँच सितंबर को होंगे। तो वहीं पे अभी ये लोग ने एडमिट कार्ड जैसे ही लॉन्च किया वेबसाइट में तो पाँच घंटे के अंदर छः पॉइंट एट्टी फोर लाख स्टूडेंट्स ने अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया है। लेकिन काफ़ी सारी मतलब तकलीफ़ें और काफ़ी लोग मना कर रहे हैं कि मतलब नहीं भरेंगे हम लोग फॉर्म वगैरह। उनको अभी भी लग रहा है कि शायद से एग्ज़ाम ना हो और ये काफ़ी रिस्कदायक हो सकता है। और मतलब वहाँ के कोई भी गवर्नमेंट या कोई भी एग्ज़ाम की संस्था ये गारंटी नहीं ले रही। अगर किसी स्टूडेंट को कोरोना वायरस हो रहा है तो उसको क्या होगा, मतलब क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, ऐसा कुछ भी अभी तक अनाउंस नहीं किया गया है। बस इतना अनाउंस किया गया है कि उनका एग्ज़ाम होगा और एडमिट कार्ड भी जारी कर दिए गए हैं। तो आपकी इसमें क्या राय है, क्या गवर्नमेंट सही कर रही है, क्या हमारे एजुकेशन मिनिस्टर सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं? प्लीज़ कमेंट डाउन करके अपना बताएँ। दूसरी बड़ी खबर निकल के आ रही है कर्नाटक से रिलेटेड। मतलब कर्नाटक के जो गवर्नमेंट है उन्होंने अनाउंस कर दिया है कि कॉलेज अब अक्टूबर एक, जब एक अक्टूबर रहेगा तब से कॉलेज खोल दिए जाएंगे और ऑनलाइन क्लासेस चालू हो जाएंगे सितंबर वन से। अभी वहाँ कुछ भी नहीं हो रहा, ना ऑनलाइन हो रहा ना ऑफलाइन। तो अक्टूबर से, जो सितंबर एक से वहाँ ऑनलाइन क्लासेस चालू होंगे और अक्टूबर वन से ऑफलाइन कॉलेजेस चालू हो जाएंगे। तो आपकी इसमें क्या राय है? मतलब अभी भी वही बात आती है, क्या गवर्नमेंट हमारा मतलब लेगी, रिस्क ले रही है कि स्टूडेंट्स, जैसे अगर अमेरिका में हुआ है कि जैसे ट्रंप ने खोल के रखा था, खोला स्कूल और कॉलेजेस और काफ़ी लोग संक्रमित हो गए थे। तो अगर यहाँ के बच्चे संक्रमित होते हैं या किसी की जान जाती है या मौत होती है तो क्या उसको एजुकेशन काम में आएगा कि नहीं आएगा? क्या गवर्नमेंट उसकी हेल्प करेगी कि नहीं करेगी? ये बहुत सारे सवाल निकल के आते हैं कर्नाटक गवर्नमेंट के ऊपर। और एक स्टूडेंट को काफ़ी ख़तरा रहेगा अगर समझ लो किसी को हो गया, भगवान ना करे किसी को हो और किसी को कोरोना वायरस हो गया तो फिर गवर्नमेंट क्या करेगी, क्योंकि वैक्सीन भी हमारे पास नहीं है। और अगर ज़्यादा मात्रा में हो गया तो फिर गवर्नमेंट कर्नाटक क्या करेगी और बच्चे लोग क्या करेंगे। तो वापस से वापस से जे डबल ई से रिलेटेड, एग्ज़ाम से रिलेटेड आ रही है कि वहाँ के मंत्रियों ने कहा, जो शिक्षा मंत्री है वो कह रहे हैं कि नहीं यार, गवर्नमेंट बस नहीं चाह रही कि एग्ज़ाम हो, यहाँ तक कि छात्र और उनके पेरेंट्स खुद ही चाहते हैं कि इसका एग्ज़ाम हो। तो मुझे तो नहीं लगता कि कोई भी मतलब पेरेंट्स ये सोचेगा कि भाई कोरोना वायरस में मेरे बच्चे की मौत हो जाए या फिर उसको वायरस हो जाए और जाके वो एग्ज़ाम ज़रूर दे। ऐसे तो पेरेंट्स नहीं रहेंगे कि ज़बरदस्ती जाएंगे और भगवान अगर उनके बच्चों को हो गया तो पूरी ज़िंदगी भर बैठे रहेंगे। तो हमें तो नहीं लगता, लेकिन मंत्री जी का कहना है, शिक्षा मंत्री जी का, कि ऐसा ही है। तो अभी देखते हैं क्या है।
लेकिन एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है नीट और जे डबल ई से ही रिलेटेड कि जो परीक्षाओं के खिलाफ, देखो जैसे आपको पता है माननीय उद्धव ठाकरे जी, फिर हमारे शिवराज सिंह चौहान, फिर उड़ीसा के मंत्री जी, तो ऐसे सात राज्यों के मुख्यमंत्री जो हैं वो अभी सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और उन्होंने बोला है कि मतलब ऐसा सुनने में आया कि वो जाएंगे और ये याचिका के खिलाफ अर्जी दायर करेंगे कि कम से कम अभी पेपर ना हो। पता नहीं, अब तो तीन चार दिन ही बाकी है, एक सितंबर से जे डबल ई के पेपर होने वाले हैं, तो अभी हम कुछ कह नहीं सकते, लेकिन सामने से खबर निकल के आ रही है कि वो जाएंगे और उसके खिलाफ याचिका दर्ज करेंगे कि अगर कुछ रिस्क हो गया, कुछ हो गया तो सब तो फिर मंत्रियों को बोलेंगे, मुख्यमंत्रियों को बोलेंगे, शिक्षा मंत्री को तो कोई नहीं बोलेगा, सब अपनी अपनी मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट है उनको बोलेंगे। तो ये सब बड़ी खबर निकल के आ रही है जे डबल ई और नीट से रिलेटेड। काफ़ी स्टूडेंट ने ऐसा भी कहा है कि मतलब भूख हड़ताल भी हुई थी एक दिन के लिए। काफ़ी स्टूडेंट ऐसा बोल रहे हैं एजुकेशन मिनिस्टर को कि हम आपके घर में आके एग्ज़ाम्स देते हैं, मतलब ट्विटर में ट्रेंड कर रहे हैं। तो मुख्यमंत्री जी ने कुछ बोला तो नहीं है इसके रिगार्डिंग। अगली बड़ी खबर निकल के आ रही है एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड। तो जैसा आपको पता है कि कुछ नई एजुकेशन पॉलिसी गवर्नमेंट लेके आई है पाँच तीन तीन का <coughs> तो सॉरी, तो वो सब कहाँ पे लागू होगा, कब से लागू होगा और किस कौन सा ऐसा पहला राज्य बनेगा जिस पे लागू होगा। तो लागू तो इसी साल होने वाला है। तो सबसे पहले हमारा जो राज्य बनने वाला है वो है मेघालय। तो मेघालय में सबसे पहले ये लागू होगा और वहाँ पे नई शिक्षा अपनाई जाएगी। और वहाँ पे बोला गया है ट्रेनर जो सत्तर से अस्सी परसेंट टीचर है उनको पहले ट्रेन किया जाएगा और धीरे धीरे करके ऐसे ही सभी राज्यों में ये नई शिक्षा अपनाई जाएगी। हो सकता है नई शिक्षा अपनाने के लिए सितंबर, दिसंबर या फिर अगले साल या दो हज़ार इक्कीस बाईस तक का समय जाए। तो ये थी आज की कुछ बड़ी खबरें। तो ऐसे ही खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और education News से रिलेटेड और आपका क्या कहना है जे डबल ई और नीट से रिलेटेड, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और नीचे कमेंट डाउन कर में बताएं। Thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।